Hello student, welcome to this video. कक्षा 9वीं के बच्चों के लिए अंग्रेजी विषय के हम यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल इन द ब्लैंक्स देखेंगे जो कि ग्रामर के हैं और आपके पेपर में हो सकता है काफ़ी सारे इसमें से पूछ लिए जाएं और इन्हीं इसी के आधार पर पूछ लिए जाएं। तो इनमें सबसे पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है राम इज सिटिंग, यहाँ पर देख सकते हैं राम इज सिटिंग। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें बिटवीन आएगा या अमंग आएगा। तो देखिए आपको याद रखना है कि यदि कोई दो लोगों के बीच कोई व्यक्ति बैठा है तो वहाँ पर बिटवीन आता है, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा आपका बिटवीन, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर बिटवीन लिखा है, तो इसका आप यहाँ पर क्या भरेंगे, बिटवीन, ठीक है। तो बिटवीन इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन आपका पूछा गया है खालिस्तान मून बार्क्स स्लोली एंड साइलेंटली। तो यहाँ पर देखिए मून क्या है, एक नक् या एक ग्रह टाइप का उपग्रह है। तो ऐसी जो चीज़ें हैं जैसे ग्रह है, उपग्रह है, नक्षत्र है, इन सभी के आगे क्या आता है, दा आता है। कोई प्रसिद्ध बुक है जैसे रामायण है, महाभारत, तो इनके आगे क्या आता है, दा। तो यहाँ पर आप दा लिखेंगे, ठीक है। और ए एन दा का भी हम आपको प्रयोग बता दें कि जहाँ पर, जहाँ पर कोई बर्ड, जैसे आपको लिखा है खाली स्थान एलिफेंट, ठीक है, तो एलिफेंट आपका आ रहा है यहाँ पर, तो एलिफेंट में ई, आप एलिफेंट में एलिफेंट का आप उच्चारण लिखेंगे तो ए से शुरू होगा एलिफेंट, तो ए आ रहा है, यानी कि ये क्या है आपका, अंग्रेजी का एक स्वर है, तो यहाँ पर एन आता है, ठीक है। और जैसे कोई व्यंजन आए पहला अक्षर उच्चारण का, तो वहाँ पर ए आएगा, ठीक है। तो ये आपको साथ में याद रखना है क्योंकि हो सकता है ए एन का भी प्रयोग आपसे पूछ ले। तो यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका बिटवीन, सेकंड का हो जाएगा दा, और थर्ड क्वेश्चन पूछा गया है मंडे कम्स आफ्टर या बिफोर संडे। तो आपको पता ही होगा मंडे कब आता है, संडे के बाद आता है, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, आफ्टर, ठीक है। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, आफ्टर हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बी ओबे अवर टीचर्स, तो यहाँ पर आपको ओबे के पहले क्या लगाना है, मस्ट, ऑट टू या हैड। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हैं ऑट टू आएगा, ठीक है। हमें अपने टीचर्स के जो, अ, बताते हैं उनको मानना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ऑट टू आता है, ठीक है। उसके बाद the books is, the book is on the table या अपॉन द टेबल, तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑन द टेबल, ठीक है। तो देख सकते हैं पांचवें का आंसर ऑन द टेबल है, तो यहाँ पर आप ऑन भर लेंगे, ठीक है, इसमें आपका ऑन हो जाएगा। I have read many book या मच बुक, तो I have read many book, ठीक है। तो यहाँ पर मात्रा, मात्रा की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर संख्या की बात हो रही है, मात्रा होती तो मच आ जाता। Physics dash dash not a difficult subjects, तो फिजिक्स नहीं है, तो फिजिक्स इज नॉट, तो यहाँ पर इज आ जाएगा, फिजिक्स एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट नहीं है। उसके बाद अगला है she ईट एन एप्पल डेली या ईट्स। तो देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सिंपल वाक्य में एस या ई एस लगता है। तो देखिए ईट क्या है, एक क्रिया है, क्रिया में एस लग जाएगा तो ईट्स हो जाएगा, तो इसका आंसर ईट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है, द चेयर वाज ब्रोकन या ब्रेक। तो इसका आंसर हो जाएगा the chair was broken by the student, क्योंकि ये आपका पैसिव वॉइस में बन रहा है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ब्रोकन, थर्ड फॉर्म लगती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, she do her homework daily या फिर डज। तो आपको वैसे मैंने बताया कि जो यहाँ पर, यहाँ पर जो क्रिया लगती है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के वाक्य में, वहाँ पर एस या ई एस लगता है, तो इसमें डू में ई एस लग जाएगा तो ये डज हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें she does her homework daily. तो इस प्रकार से आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, इसी आधार पर आप करके रखिए, हो सकता है पूछ ले जाए। और नेक्स्ट video आएगा जिसमें हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके question answer जो आपके सिलेबस पर आधारित है half yearly exam के लिए वो डालेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट video में। सब्सक्राइब कर लेना तभी आपका video पहुँच पाएगा।